नबसकार दोस्तों तो तमनेल देख करतों है आज हम किस टापिक के बारे में बात करने वाल है तो चले बिना टाइब गवाए, अपना टापिक स्टार्ट करते हम देखिए इंडिया में भी start ups का दौर चल रहा है सबी लोग मों start ups करने में लगे पड़े हैं क्योंकि नौकरी पाना एक बहुत ही जादा मुश्किल काम हो गया तो आज हम बात करने वाले हैं कि एक restaurant कैसे open up कर सकते हैं अगर आपकी कोई खुआई से restaurant open करने की तो उसके लिए क्या क्या documents और क्या क्या procedure होते हैं मैं आपको सारी इस वीडियो में बता दूँगा किस तरह का restaurant खोलना है मतलब कि आपको badge खोलना है कि non badge खोलना है कि badge नौन badge दोना होना चाहिए फिर उसमें bar भी होना चाहिए मतलब कि अगर आपको तीनों categories चाहिए हैं तीनों categories का भी restaurant होता है जो cost है वो restaurant का वो तीन categories के according ही decide होगा badge, non badge and कम bar तो सबसे पहले आपको क्या decide करना है कि आपका restaurant का concept कैसा होना चाहिए badge या non badge जैफिर उसमें bar भी include होना चाहिए तो जो second point हमारा वो है decide the location of your restaurant concept clear करने के बाद में आपको एक better location चाहिए होगी अपने restaurant को चलाने के लिए वो कहते हैं ना कि अगर आपकी location best है तो कोई business आप successful बना सकते हैं उसको success बनाने की process बहुत ही ज़्यादा आशान होते है तो बिल्कुल बैसे ही आपको एक बहुत प्यारी सी location नून नहीं मेरा मतलब है location से मेरा मतलब है कि आपको कोई ऐसी location नून नहीं जहाँ पे tourist place हो मैं भी वहाँ पे लोग घूमने के लिए आते हूँ तो जैसे कि nearby park और कोई भी आप देगे लिए crowded area हो वहाँ पे अगर आप अपना जैसे कि कोई भी crowded area होगा तो अगर आप अपना restaurant open करेंगे तो 100% and definitely वो restaurant work करेगा ही करेगा और चलेगा ही चलेगा आपकी income बहुत ज़्यादा होगी multiply होगी आपकी income तो आपको एक तो location बहुत ही ज़्यादा दिमाग से और ध्यान से choose करना की on what location you should have to open a restaurant and यो third point है तो third point है हमारा get all the required licenses ये point बहुत ही ज़्यादा important है कि आपको actually मैं license कितने चाहिए बहुत सारे license लगते हैं restaurant को open करने के लिए इसलिए बहुत सारे लोग open करते भी नहीं है तो ये license वाला concept बहुत ही ज़्यादा important है इसको हम तोड़ा सा late cover करेंगे third point है हमारा license वाला इसका पहले मैं यह सारे बता देता हूँ procedure के आपको और क्या-क्या चाहिए होगा उसके बाद हम license के बारे में discuss करेंगे तो जो fourth point हमारा वो है get the workforce लिए आपको वरकर्स चाहिए होंगे अपने रेस्टेंट में काम करने लिए वो आपको decide करना पड़ेगा कि कितने वरकर आपको चाहिए होंगे अपने रेस्टेंट के concept के according और location के according अगर location ज़्यादा crowded वाली है तो आपको ज़्यादा बरकर चाहिए होंगे तो उसके according आपको workforce decide करने पड़ेगी और आपको उसके बाद जो fifth point हमारा वो है design a stellar menu इसका मतलब होता है कि आपको अपने रेस्टेंट का menu decide करना पड़ेगा प आपकी documents में भी लगेगा तो आपको menu भी बहुत ध्यान से बनाना है बैटके और जो six point हमारा arrange vendors and suppliers for your restaurant लगे आपको vendors को arrange करना है and suppliers को भी arrange करना है मतलब कि आपने restaurant open कर लिए माल लीजी आपका restaurant open हो गया उसके बाद आपको उसको चलाने के लिए vendor भी तो चाहिए होगा और उ कर सकते हैं जो seven point है वो है right technology at your restaurant आप टेकनलोजी का installment भी करवा सकते हैं जैसे कि right technology से मेरा मतलब है आप कोई LED स्क्रीन लगवा सकते हैं अपनी shop पे कोई restaurant पे अपनी LED स्क्रीन लगवा सकते हैं जहां पे आपका menu display हो और और जो आपकी kitchen है वो कितनी hygienic है मतलब कि कितनी साब आप सुत्री है चलिए लोगों के ओपर आपके restaurant के लिए एक positive point बैठेगा मतलब है कि आपको अपनी restaurant के marketing पर focus करना है that is कि आपको कहाँ अपना add run कराना है कहाँ पर add देना और कैसा add देना है आपको आप कैसे online deliver करते हैं या नहीं करते हैं फिर आपके business में क्या इस facility है बोश अपको आपको लोगों को बताना है through advertisement now बात करते है third point that is get all the required licenses यह बहुत ही चाहत इस पॉइंट को ध्यान से सुनेगा कि आपको कौन-कौन से license की requirement पढ़ेगी देखिए सबसे पहले आपको जरुत पढ़ेगी FASAI के license की FSSAI license की जो की आपको पढ़ेगा 2000 रुपीज पर year का तो देखिए आप इस website पर देख सकते हैं मैं इस website पर आया हूँ विजिट कर रहा हूँ आप यहाँ पर registration कर सकते हैं अपने restaurant के लिए तो सबसे पहले आपको जरुत पढ़ने वाली है FASAI license की यह must है यह पस होना ही होना चाहिए अगर आपको एक restaurant open करना है तो जो second license हमारा आता है वो है liquor license अगर आपको अपनी restaurant पर दारु बेस नहीं है फिर year बेस नहीं है तो आपको यह लिक्वर license की जरुत जरूर से ही आपको यह भी आपको मिल जाएगा online ही है इसके लिए आपको apply करना पड़ेगा apply कर सकते हैं अपनी state government के portal पर आप इसे apply कर सकते हैं जो next license है that is health trade license तो यह actually है क्या यह है public की health की जिम्मेदारी भी है आप ही लेंगे मतलब कि आपके खाने से होने कोई नुकसान नहीं होना चा तो आपको eat license भी लेना ही पड़ेगा जो next license है वो आपको लेना पड़ेगा that is eating house license जो कि आपको issue कराना पड़ेगा अपने सहर के police commissioner से वही आपका यह license एशू करके देगा that is called eating house license जो next license that is called shop and establishment act ये भी आपको issue कराना पड़ेगा इसमें actually होता है कि आप आपका जो restaurant है वो आ पड़ेगा as a shop under the shop and establishment act के अंडर इंजी next point is that is called GST registration ये बहुत ही जात important आपको business register कराना पड़ेगा under the GST registration आपको अगर आपको GST registration नमर लेना है then आपको जाना पड़ेगा www.gstgovern.in पर इसकी website पर जाके आपको खुद को registration करना पड़ेगा GST नमर लेने के लिए अपना business register करन करने वाला है वो पड़ेगा एक non badge sorry एक badge restaurant का that is 10 to 15 lakh rupees and जो non badge अगर आप उपन करेंगे तो वही पड़ेगा जाके 10 to 17 to 20 lakh rupees मतलब कि 10 lakh से 17 से 20 lakh तक का आपको पड़ेगा जाके अगर आप उसमें एक बेर बार भी इंक्लूड करते हैं तो वही प्राइस extend होके बन जाएग 35 lakh यह वैरी भी हो सकता है अगर आप ज़्यादा facilities add कराते हैं तो यह एक करोड तक कभी पहुंच सकता है आप समझ रहे ना मैं decorating के बात कर रहा हूं और location की बात कर रहा हूं तो अगर आप उसे add करते हैं तो यह करोड तक भी पहुंच सकता है और depend करता आपके state में जो क्या rates च में बाकि आपके other state में कितना है यह सब कुछ इसी के around रहता है जैसे कि माल डिजा अगर आप एक non badge बैज रेस्टेंट open करें तो UP में उसका price है 10 to 15 lakh rupees तो other state में हो सकता है 10 to 13 lakh rupees हो हो सकता है 10 to 16 यह 17 lakh rupees हो मतलब कि इसी के around room ते रहते हैं सारे prices तो आपको कोई भी चिंता करना ज़रूत नहीं और सारे state में procedure same ही होता है अगर किसी को सच में restaurant open करना है then he or she can contact me on instagram मैं अपने instagram id description में डाल दूँगा आप मुझे follow कर लिजेगा और मुझे message करके आप पूच सकते हैं मुझे तो मैं आपको 100% reply दूँगा and guys make sure you have to subscribe my channel and like the video if you enjoyed and अगर आपको कुछ भी समझ म आयो अगर आपको लगाए कि आपके आपकी knowledge को इसने बढ़ायो अगर आपको कुछ नया सेखनी के लिए मिला हो तो please subscribe जरूर से कर दीजिगा channel को thank you मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए चैंद चैंदुस्तान